हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल कानून और आपके अधिकार फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अगर कोई गॉर्णमेंट इंप्लॉई है यानि की सरकारी सेवक है तो उसके उपर सम्मन की तामील कैसे की जाती है गॉर्णमेंट इंप्लॉई पर सम्मन की तामील के लिए CRPC के सेक्शन 66 में डिस्क्राइब किया गया है गॉर्णमेंट इंप्लॉई पर सम्मन की तामील के लिए सम्मन की दो प्रतियां उसके ओफिस के हेड के पास बेजी जाती है जिसमें से एक प्रती पर office का head sign करके उसे court को वापस कर देता है जिससे सम्मन तामील हुआ माना जाता है ये sign ही वो सम्मन के तामील का evidence होता है इससे पहले मैं सम्मन के बारे में वीडियो upload कर चुकी हूँ जिसका link मैं description box में दे रहे हूँ आप चाहें तो वहाँ से click करके उसे watch कर सकते हैं Thank you for watching my video